Hi everyone, I am doctor Kashika Jain और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ mania के बारे में। mania यानी कि उन्माद, तेजी। क्या आपने कभी ऐसे किसी पर्सन को देखा है जो एकदम से बदल गया है, जो बहुत कम बोलता था लेकिन अब बहुत ही ज़्यादा बोल रहा है, तेज़ तेज़ बोल रहा है, कुछ अजीब अजीब सी हरकतें कर रहा है, अकेले में बैठकर हंस रहा है, बातें कर रहा है, बड़ी बड़ी बातें कर रहा है, वो सारी बातें भी कर रहा है जो शायद एम्बेरसमेंट का कारण हो। कम सोकर भी एकदम से फ्रेश फील कर रहा है, नई नई एक्टिविटीज़ में इतना एंथुजियास्टिक हो गया है और लोग कंफ्यूज हो गए हैं, फैमिली मेम्बर्स को समझ में ही नहीं आ रहा है कि इसको क्या हो गया है। और कई बार तो फैमिली मेम्बर्स इस तरीके से कंफ्यूज होते हैं, वो सोचते हैं कि ज़रूर इसके ऊपर कोई साया आ गया है और वो कई बार इस तरीके से झड़वाने के चक्कर में लग जाते हैं और कई बार डांट डपट कर ही समझाने की कोशिश करते हैं। बट अगर आपके किसी भी पर्सन के साथ ऐसा हो रहा है तो आपको इसे इग्नोर नहीं करना, बल्कि इसको ध्यान देना है, क्योंकि ये हो सकता है mania. अब mania में मुख्य तौर पर सात लक्षण होते हैं और अगर सात में से तीन कोई भी लक्षण एक हफ्ते तक अगर रहते हैं तो हम कह सकते हैं कि इस पर्सन को mania है। अब mania अकेला भी हो सकता है या फिर वो bipolar disorder के साथ हो सकता है, यानी कि bipolar disorder में जिसमें कि पर्सन depression में भी जाता है और फिर वो mania में भी जाता है, यानी कि कभी उदासी कभी तेजी। bipolar disorder पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी, लेकिन इसमें मैं बात करने वाली हूँ सिर्फ और सिर्फ mania के बारे में। बात करते हैं पहले लक्षण के बारे में। पहला लक्षण है Distractibility, यानी कि ऐसा पर्सन एकदम डिस्ट्रैक्टेड रहता है। अगर वो सपोज कीजिए कोई फीमेल को ये हुआ है, वो किचन में काम कर रही है, एकदम से उसे ध्यान आएगा कि बाथरूम में कपड़े भी पड़े हैं और वो कपड़े धोने जा सकती है। कोई इंसान कंप्यूटर पे काम कर रहा है, उसे एकदम से अपने गार्डन के बारे में कोई ख्याल आया तो वो सब कुछ छोड़ छाड़ के वो वहाँ पर भी जा सकता है। यानी कि एक पर्सन एक जगह टिक कर नहीं रह सकता, वो डिस्ट्रैक्टेड सा रहता है। इसका जो दूसरा सिम्टम है वो है इंक्रीज इन एक्टिविटी। आप जो कुछ भी कर रहे होते हैं वो ड्यूरेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे अगर एक्सरसाइज कर रहे हैं तो पहले थर्टी मिनट्स करते थे, अब एक एक दो दो घंटा एक्सरसाइज कर रहे हैं। अगर आपको रीडिंग का शौक़ है तो पता चला पूरा पूरा दिन रीडिंग ही किए जा रहे हैं। मतलब जो भी एक्टिविटीज़ थी वो नॉर्मल की रेंज से बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई हैं और बहुत ज़्यादा एंथुजियास्टिकली उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अब कई बार तो बड़ा खुशी होती है इससे, शुरुआत में कन्फ्यूज़न हो जाता है कि ये इंसान बड़ा पैशनेट है, बहुत अच्छी तरीके से डेडिकेटेड लेकर है, बट अगर ओवर हो रहा हो तो ध्यान देने की बात है कि ये mania हो सकता है, क्योंकि इस वक्त दिमाग में बहुत ज़्यादा तेज़ी है। तीसरा इसका जो लक्षण है वो ये है Grandiosity, यानी कि ऐसे में इंसान की जो सेल्फ इंपॉर्टेंस है, सेल्फ इमेज है, वो बहुत ज़्यादा इन्फ्लेटेड हो जाती है। वो इंसान अपने आप को बहुत ही खास समझने लगता है। मुझे याद है एक केस, मेरे पास एक लड़का आया, वो बहुत यंग लड़का था और उसने बोला कि मुझे समझने के लिए तो सीधा अंबानी को बात करनी पड़ेगी और अंबानी की भी क्या औकात है, अंबानी को तो मैं अपने यहाँ नौकर रख सकता हूँ। इतना इन्फ्लेटेड सेल्फ एस्टीम और ऐसी बातें करना जिसका कोई लॉजिक ही नहीं है। और वो लोग कई बार अपने आप को बहुत अलूफ बात करके नेपाल का राजा बताते हैं, कभी कुछ बताते हैं, कभी कुछ, इस तरीके से अजीब अजीब सी बातें और बहुत ज़्यादा लाउड होकर बातें करते हैं। तो ये सारे लक्षण जो हैं वो mania में देखे जाते हैं। इसके अलावा जो चौथा लक्षण है वो है फ्लाइट ऑफ आइडियाज़, यानी कि एक बार में दिमाग में डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ का आना, इतना ज़्यादा दिमाग में तेज़ी से विचार आना कि समझ ही ना पाना, यानी कि एक चीज़ पर कॉन्सेंट्रेट ही नहीं कर पाना और अलग-अलग, मतलब बात भी कर रहे हैं तो पहले का ज़रूरी नहीं है दूसरे से कनेक्शन हो। जो इंसान बात कर रहा है, सपोज अभी खाने की बात कर रहा है और खाने से वो पिक्चर की बात पर लग जाएगा, पिक्चर की बात से वो कहीं कहीं हॉस्पिटल की कोई बीमारी की बात करने लग जाएगा और एकदम से फिर वो कुछ भी जोक कर कर या कोई भी बात कहकर हो सकता है हंसने लग जाए और कभी एकदम से रोने लग जाए। तो फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ यानी कि उसके दिमाग में कुछ भी अनरिलेटेड आ रहा है, वो तभी भी किसी भी चीज़ को एसोसिएट कर कर वो बार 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 उस चीज़ को कर रहा है। नेक्स्ट जो इसका पांचवा सिम्टम है वो है एक्टिविटीज़ का डिफरेंटली, यानी कि वो एक्टिविटीज़ जो आप पहले नहीं करते थे, कुछ नई एक्टिविटीज़ का आपकी लाइफ में आ जाना। जैसे कोई इंसान है पहले बिल्कुल पूजा पाठ नहीं करता था, लेकिन अचानक से बहुत ज़्यादा पूजा करने लगे हैं। कुछ लोग नशे की तरफ चले जाते हैं, कुछ लोगों की सेक्स डिज़ायर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। जैसे मुझे याद है कि मेरे पास एक कपल आए जिनके हस्बैंड को mania हो गया था, तो उन्होंने बोला कि इन्होंने बताया मुझे कि मैंने इस तरह से अपनी एक जो पुरानी फ्रेंड थी उसके साथ सेक्स कर लिया है और इसमें नॉर्मल बात है, इसमें मैंने क्या गलत किया है। मतलब वो टॉपिक्स जिन पे बात करते हुए पहले वो हिचकते थे, अब बहुत खुलकर और शान से बातें कर रहे हैं और उनको बहुत कुछ नया सा लग रहा है। मतलब जो भी कुछ एक्टिविटीज़ वो कर रहे हैं उसके उनको पता है आगे चलकर क्या ख़राब रिजल्ट्स हो सकते हैं, लेकिन वो फिर भी उस एक्टिविटीज़ को कर रहे हैं। एक्सेसिव नशा ले रहे हैं चाहे, या कोई भी चीज़ ऐसी है जो हार्म भी हो सकती है, लेकिन फिर भी उस चीज़ को कर रहे हैं। इसका जो छठा लक्षण है वो है डिक्रीज इन स्लीप, लेकिन फिर भी बहुत फ्रेश फील करना। तीन तीन घंटे सोकर भी इतना फ्रेश और एनर्जेटिक फील करना कि जैसे कोई आठ दस घंटे की नींद लेकर पूरा एकदम से फ्रेश उठा हो। मुझे याद है कि मेरा एक केस, एक बिल्कुल यंग लड़का वो आया, तो उसने कहीं किसी वीडियो में सुन लिया था कि कम सोकर भी आप सिर्फ और सिर्फ तीन चार घंटे सोकर भी अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं और जो टाइम बचेगा उससे आप अपने गोल्स को पा सकते हैं। तो वो इतना मोटिवेटेड हो गया उससे, उसने पंद्रह दिन तक सिर्फ और सिर्फ तीन घंटे, उसको कितनी भी नींद आती थी लेकिन वो जागा रहता था और उसको कुछ केमिकल इम्बैलेंस हो गया, उसकी वजह से वो एकदम mania में चला गया। तो उसको मतलब जो सोना है वो लिमिट में, आप अपनी कैपेसिटी के हिसाब से देखिए कि आपको कितने घंटे की नींद है। अगर कोई कहता भी है कि तीन घंटे सोकर आप फ्रेश फील कर सकते हैं तो हो सकता है ये उनका माइंड इस तरीके से ट्रेन हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो आपके लिए भी हो। लेकिन जब mania में पर्सन जाता है तो वो कम सोकर भी बहुत ज़्यादा फ्रेश और एनर्जेटिक फील करता है। और इसका जो सातवां लक्षण है वो है टॉकेटिवनेस, यानी कि ऐसे लोगों का बात बहुत ज़्यादा करने लगते हैं। जो पहले शाई थे लेकिन अब वो बहुत ही ज़्यादा बात करेंगे, ऐसे ऐसे सेंसिटिव टॉपिक्स पर भी आसानी से खूब खुलकर बात करेंगे और कई बार फैमिली को बहुत ज़्यादा एम्बेरसमेंट होता है और जब वो बोलते हैं तो बड़ा फास्ट, लाउड, डोमिनेटिंग और उनको एक स्ट्रॉन्ग अर्ज होती है सिचुएशन को कंट्रोल करने की। उनके अंदर होता है कि मैं राइट हूँ, आप रॉन्ग हो, तो वो टॉकेटिवनेस उनके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर इन सातों लक्षण में से कोई भी तीन लक्षण अगर प्रेजेंट होते हैं और वो भी एक हफ्ते तक प्रेजेंट होते हैं तो हम कह सकते हैं कि उस पर्सन को mania है। अब कई लोग ये सोचते हैं कि mania किस वजह से होता है, तो इसके रीजंस जेनेटिक्स भी हो सकते हैं, chemical imbalance, lifestyle disorder भी हो सकता है, किसी भी वजह से पर्सन mania में जा सकता है। अब जब mania हो गया है तो क्या करें? जब mania हो गया है तो आप अगर पर्सन बहुत ज़्यादा तेज़ी में है तो कई बार उसको इनिशियली मेडिसिन की ज़रूरत पड़ेगी। क्यों? क्योंकि वो उस वक्त किसी की बात सुनेगा नहीं। लेकिन फैमिली मेम्बर्स को भी पता नहीं होता कि प्रॉब्लम क्या है, तो इसमें Psychologist से मिलना बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है, क्योंकि वो आपको साइको एजुकेट कर सकते हैं कि mania आखिर है क्या और इससे आप कैसे बच सकते हैं। और जब वो पर्सन की तेज़ी थोड़ी कम होती है तो फिर उसको काउंसलिंग के ज़रिए उसके लाइफस्टाइल में वापस लौटने में और जो इस ड्यूरेशन में जो डैमेज हुआ होता है उस सबको कवर करने में काउंसलिंग बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। तो ये सारी कॉम्बिनेशन से mania से कोई भी पर्सन पंद्रह दिन से लेकर तीन महीने तक में रिकवर कर सकता है। और ऐसा भी कहा जाता है कि अगर इसकी कोई मेडिसिन भी नहीं लेंगे तब भी दो तीन महीने में mania में से इंसान बाहर आ जाता है। लेकिन दो तीन महीने में वो कितना डैमेज हो जाएगा, रेपुटेशन कितनी ख़राब हो जाएगी या फिर आपके आसपास का एनवायरनमेंट कैसा हो जाएगा, वो रिस्क लेना नहीं बनता है कोई भी अगर पर्सन mania में। और कई बार ऐसा भी होता है कि ये mania अगर जाकर bipolar disorder में कन्वर्ट हो जाता है, तो इस चीज़ को बहुत सीरियसली लेना है और आपको अपने Psychologist से मिलना है। और अगर आपको लगता है कि किसी भी पर्सन में इस तरीके के लक्षण आपने नोटिस किए हैं तो ये भी वीडियो उन तक ज़रूर पहुंचा देनी है। और साथ ही साथ मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि मैंने जो बुक लिखी है dear depression let's break up, उसको आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है। और अगर अभी तक आपने इसकी कॉपी नहीं ली है तो आप इसे आज ही परचेज़ कीजिए, क्योंकि ये एक बहुत ही यूज़फुल सेल्फ हेल्प बुक है। और साथ ही साथ अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो मैं फेसबुक पर, यूट्यूब पर, इंस्टा पर, हर जगह सोशल प्लेटफॉर्म्स पर आ, मेरी प्रेजेंस है। आप कहीं भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो आप वो हमें लिखिए, हम उसका डेफिनेटली आंसर करेंगे और उस पर वीडियो भी हम बना सकते हैं। Stay connected, stay wonderful.